इन पत्रकारों का साथ अब विकास गोस्वामी भी दे रहा है। मुकदमा करना होगा तो हाथ जोड़ के निवेदन है, कर दीजिएगा। विनम्र निवेदन है, मेरे ऊपर भी अगर कोई मुकदमा करना होगा, छेड़खानी का आरोप लगवाना होगा या फिर कोई भी आरोप लगवाना होगा, लगवा दीजिएगा। बोल दीजिएगा कि विकास गोस्वामी फोन किया था और पैसा मांग रहा था, कह रहा था कि पैसा दे दो नहीं तो हम खबरिया चला देंगे। वाह, हलवा है। देखता हूं कैसे रोकती हैं आप पत्रकारों को। मुकदमों को हम जैसे पत्रकार गहना समझते हैं। मुकदमों से आप डरा धमका नहीं पाएंगे, क्योंकि हमें इस देश के संविधान पे और इस देश की न्याय व्यवस्था पे पूरा विश्वास है। इस देश की न्याय व्यवस्था पे पूरा विश्वास है। सुप्रीम कोर्ट, माननीय कोर्ट, सारी जजों पे हमें पूरा विश्वास है। जब ये मामला न्यायालय में, ये पुलिस वाले निर्णय नहीं करेंगे, निर्णय न्यायालय करेगा। वो भी देश का एक स्तंभ है और हम भी देश के एक स्तंभ है। बाकी फैसला कोर्ट में हो जाएगा। लेकिन मुख्यमंत्री जी से अपील करना चाहूँगा कि इस तरह के अधिकारी जो कि एक महीने से जो शिकायत की जा रही है उसका निस्तारण एक हफ्ते दस दिन में करना चाहिए था, जिनके ऊपर मुकदमा लिखा जाना चाहिए था, अभी तक क्यों नहीं लिखा गया? तमाम सवाल है, इसकी जांच होनी चाहिए। मुझे दर्द इस बात का है, सिर्फ और सिर्फ इस बात का है कि एक पत्रकार जब इस तरह की गंदी हरकतों का, इस तरह की शर्मसार कर देने वाली घटनाओं का को एक्सपोज करता है तो उसके पीछे किस तरह से शासन प्रशासन भी पड़ जाती है। मैं शासन प्रशासन का नाम इसलिए ले रहा हूं क्योंकि अगर शासन प्रशासन टाइम पे काम कर देता ना सर, तो ये दिक्कत नहीं होती।
बिल्कुल, एक
अब सोचिए, मुख्यमंत्री जी के जिले के बगल वाले जिले की सारी कहानी है। हिम्मत देखिए, गलती की जाती है, भ्रूण हत्या किया जाता है और उसके बाद से दबाव बनाया जाता है शिकायत करने पे कि आप केस वापस ले लीजिए, मान जाइए, समझाया जाता है और ये सब मौका शासन प्रशासन दिलवाती है। अगर तत्काल में सस्पेंड हो जाती वो महिला शिकायत मिलने के बाद और उसके बाद जांच बैठाई जाती तो शायद इन लोगों को इतनी तकलीफ नहीं झेलनी पड़ती। इंसानियत को शर्मसार करने की हिम्मत और जुर्रत करने वाली एक महिला जिसके ऊपर बड़े-बड़े आरोप लग रहे हैं। आरोप यह लग रहा है कि वो भ्रूण हत्या करवाती है। आरोप यह लग रहा है कि वो लगभग लगभग एक हज़ार से अधिक बच्चों का को गर्भ में ही मार चुकी है और वो उस महिला के ऊपर यदि कोई पत्रकार एक्शन लेता है तो उसके ऊपर मुकदमा दर्ज कर दिया जाता है। और ये सब कुछ हो रहा है कुशीनगर जिले में। जी हाँ, कुशीनगर जिले में हम लोग मौजूद हैं और एक महिला का, गिरजा मिश्रा जिस महिला का नाम है, उस जो कि कुबेर स्थान, जो कुबेरनाथ के नाम से भी जाना जाता है, कुबेरनाथ सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में वो महिला नर्स के पद पर कार्यरत है और उस महिला के ऊपर इतना बड़ा आरोप लगा है कि वो, और वो खुद एक वीडियो क्लिप में, एक वायरल वायरल वीडियो क्लिप में वो महिला एक्सेप्ट कर रही है कि उसने बहुत ही बड़ा कारनामा किया है, यानी कि एक हज़ार से अधिक भ्रूण हत्या का जिम्मेदारी, एक एक हज़ार से अधिक भ्रूण हत्या का आरोप उसके सर पर है और वो खुद एक्सेप्ट भी कर रही है। यदि गिनीज बुक में इस रिकॉर्ड, अगर कोई इस तरह का रिकॉर्ड होता कि, कि सबसे ज़्यादा भ्रूण हत्या किसने करवाया है, तो शायद यहाँ मतलब हिंदुस्तान देश से सबसे पहला नाम अगर किसी का जाता तो वो गिरजा का जाता। लेकिन उसके बाद वह लड़की आ, आ, वो महिला, आरोप यह भी लगाया जा रहा है कि उस महिला की जो बेटी है, जो कि अभी सुनने में आ रहा है कि शायद वो किसी अस्पताल में न, आ, डॉक्टर हो चुकी है, एम्स में शायद डॉक्टर भी हो चुकी है। अब इस तरह की बात सामने आ रही है कि वो जाती है और अपने आप को एसआईटी बताती है और इन इनके साथियों पे हमला कर देती है, जो पत्रकार इस पूरे मामले को रिवील किए हुए हैं। मेरे साथ वो तमाम पत्रकार हैं और वो व्यक्ति हैं जिन्होंने इस मामले को, भ्रूण हत्या वाले मामले को सबसे पहले उठाया था। मैं इनसे बातचीत करूंगा, जानकारी लूंगा और साथ ही साथ मैं अर्जुन से भी और अर्जुन अर्जुन को बधाई दूंगा कि इतने हिम्मत के साथ इस महिला के खिलाफ खड़े हैं। एक महीने से गिरजा सर, क्या गिरजा के खिलाफ आप मुहिम चलाए, क्या नाम है आपका?
ललन प्रताप सिंह।
लल्लन प्रताप सिंह जी एक महीने से ये मुहिम चलाए हुए हैं, एक महीने से लगातार शिकायत कर रहे हैं। यदि शासन प्रशासन ने तत्काल संज्ञान ले लिया होता तो उस महिला की इतनी हिम्मत नहीं होती कि इतना ज़्यादा अपराध बोध होने के बाद भी वो जुर्रत कर रही है कि उल्टे उन लोगों के ऊपर आरोप लगा दिया जाए। और आरोप क्या लगाया जा रहा है? गंभीर छेड़खानी का आरोप लगाया जा रहा है, मॉलिस्ट का आरोप लगाया जा रहा है, ये तमाम आरोप लगाए जा रहे हैं। अभी वो पूरी डिटेल में बताएंगे अर्जुन हमें।
सीधे तौर पर देखिए विकास जी कि इन्होंने साफ जिस तरह से उन्होंने एलिगेशन लगाया है, ये शिकायत करने वाले हैं। इन्होंने साफ तौर पर कहा है कि लगातार ये एक महीने से डीएम का दरवाज़ा खटखटा चुके हैं, अन्य प्रशासनिक अधिकारियों का दरवाज़ा खटखटा चुके हैं, उसके बावजूद किसी तरह का निस्तारण नहीं हुआ। उसके बाद लगभग तीन चार दिन पहले ये हमसे संपर्क किए हुए थे, पूछिए इनसे, ये तीन चार दिन पहले हमसे संपर्क किए हुए थे, लेकिन उनका कहना है, एलिगेशंस में कहना है कि ये लगातार तीन महीने से एक्सटॉर्शन कर रहे थे, वीडियो को रख के उनसे धमकी दे के उनसे पैसा का वसूली कर रहे थे। ये सब तमाम
नहीं, वो आरोप ये लगा रही हैं कि तीन महीने पहले, तीन महीने से आप वो वीडियो को दिखा के एक्सटॉर्शन कर रहे हैं।
हाँ, एक्सटॉर्शन कर रहे हैं।
और ये वीडियो कितने दिन पहले का है?
ये पाँच दिन पहले इन्होंने वीडियो हमको दिया था, जिस दिन जिस दिन खबर चला था, और साफ तौर पर एसपी सर को दिखा दिया गया है कि वो 25 तारीख को वीडियो हमने रिसीव किया था और 25 तारीख को शाम को हमने खबर चला दी थी।
वो तो जांच हो जाएगी। गिरजा मिश्रा जी हर जगह पे गलती कर रही हैं और लपेटे में आप आ जाएंगी। अब बात इस तरह से समझिए, पाँच दिन पहले का वीडियो जांच में पता चल जाएगा कि पाँच दिन पहले का वीडियो है, और उसी वीडियो को आप यह कह के कह रही हैं कि तीन महीने से एक्सटॉर्शन कर रहे हैं, उसी वीडियो को करवा के।
उस उसके अलावा विकास एक और एलिगेशन इन्होंने लगाया है, छेड़खानी का आरोप इन्होंने लगाया है, जिसमें इन्होंने कहा है कि वहां पर जिस अल्ट्रा अल्ट्रासाउंड क्लिनिक पर ये गई थी एमआरआई की जांच करने के लिए, कुबेर स्थान से एड्रेस इन्होंने दिया है कि कुबेर स्थान से हम वहां पर गए थे अल्ट्रासाउंड जांच करने के लिए, एमआरआई के लिए, तो उस रास्ते में कहीं भी आप कुबेर स्थान से आप पडरौना के उस अल्ट्रासाउंड क्लिनिक पर जाते हैं तो कहीं भी ब्लॉक समिति नहीं आती है, लेकिन जहां पर यह हमला हुआ है वो उल्टा
आप पहले अपना परिचय देंगी। क्यों दें? दूर हटिए। तमीज से बात करिए महिला है। आप
आप तमीज से बात करिए आप महिला हैं।
रास्ता है कुबेर स्थान जाने का, तो उधर से कोई जाता नहीं है।
पहले किनारे हटिए शरीर मत पकड़िए किनारे हटिए।
दूसरी चीज़ ये है कि वीडियो भी आप लगा दीजिएगा साथ में कि किस तरह उनकी बेटियां खुद आकर जो वहां पर मौजूद विकास दीक्षित
एकदम शरीर आपके पर है ना दूर हटिए। छोड़िए।
एक मिनट एक
हैं,
अरे भाई ये बदतमीजी क्यों कर रहे हैं आप लोग?
मिनट। अर्जुन, मैं आपकी बात अब कंप्लीट कीजिएगा, लेकिन आ, वो वीडियो में उनकी बेटी है, गिरिजा
अरे आप दूर हटिए हमसे आप दूर हटिए।
हाँ दोनों आई हैं और किस तरह
मिश्रा की बेटी हैं, दोनों बेटी हैं। अब सुनिए सर, इनकी इनकी जुर्रत देखिए, गाली दे रही हो तो अलग बात हो गई।
गंदी गंदी गाली।
एसआईटी मजाक है, मजाक है एसआईटी। अब तक थाना प्रभारी बनकर, थाने का कोतवाल बनकर, थाने का दीवान बनकर फर्जी तरह से लोग लूटा करते थे, ऐसा हम लोग सुना करते थे। लेकिन एसआईटी को भी अब इन लोगों ने देखिए किस तरह से इस्तेमाल किया है एसआईटी के नाम को। एसआईटी मजाक है और उस पर कोतवाल साहब, एसओ साहब अभी तक कितनी कार्रवाई की है, यह जवाब देना पड़ेगा उनको। और साथ साथ में जवाब यह भी देना पड़ेगा कि एसआईटी का नाम लेकर जो लड़कियां इनके पास गई थी, आपके आप वहां पे मौजूद थे, आपके कोई मित्र थे,
मैं वहां पे मौजूद ही नहीं था, वहां पे जितने भी रिकॉर्डिंग हुए हैं वहां पर मैं मौजूद नहीं था, मैं अपने घर पे था। उसके बावजूद उन्होंने मेरा नाम वहां पे डाला, मेरे ऊपर लगाया है।
एलिगेशन आपके आ, आपके ऊपर लगाया है, यानी कि आप वीडियो में मौजूद भी नहीं है और आपके ऊपर एलिगेशन लगाया जा रहा है।
और और जो जिस व्यक्ति को पीटा गया है उसका चैनल से कोई दूर तलक तक नाता नहीं है, कोई रिश्ता कोई नाता नहीं है। जिस व्यक्ति को पीटा गया है ये जान के पीटा गया है कि ये भी चैनल का कोई सदस्य है।
लल्लन प्रताप सिंह जी, सबसे पहले आप किस तारीख को इस मामले की, की शिकायत किए थे और किन से किए थे?
तीस मई को डीएम साहब को मैंने दिया था। तो डीएम साहब ने एस सी एम ओ को रिफ़र किए। सी एम ओ के नाम से दो तीन फ़ोन भी आया कि मैं सी एम ओ बोल रहा हूँ, लेकिन उस पर जब मैं बोला कि ठीक है मैं ऑफिस आ रहा हूँ तो, तो मैं डेट बताऊँगा, डेट बताऊँगा, ऐसे करते हुए और नहीं बताए। और कई आदमी धमकियाँ दी, चार पांच आदमी धमकी भी दिए। और रिश्वत के लिए शंभू नाम के उसमें कुबेरनाथ कार्यरत है कर्मचारी, उसने हमको बोला कि जो खर्च अधिकारी को हम लोग देते हैं वो आप उससे अधिक ले लीजिए, लेकिन यह मत कीजिए, मला मत उठाइए।
मतलब मामला मत उठाइए।
उसके बाद हमको वहाँ के इंचार्ज बोला कि हाँ आप सी एम ओ के पास आइए कि यहाँ बात होगा। मैं सी एम ओ के पास गया, वो नहीं आया। सी एम ओ को मैं डी एम साहब का जो रिपोर्ट कापी थी वो मैंने दिया, तो वो ले लिए और बोल रहे हैं कि जाइए वहाँ के इंचार्ज ही आपका निस्तारण करेंगे, जैसा हो जो भी सुविधा होगा वो वो वही बताएंगे। मैं बोला कि सी एम ओ के पास भी और डी एम साहब के पास भी मैंने जो वीडियो था दिखाने के लिए बोला, तो बोल रहे हैं कि हमको वीडियो से मतलब नहीं है, आप जाइए वहाँ कार्रवाई होगा। जब मैं बीस तारीख को घर के लिए सीएमओ के पास से चले तो फ़ोन आया कि नहीं आप कल आइए आपका वीडियो देख करके निस्तारण किया जाएगा। जब मैं सुबह सुबह देख रहे हैं कि नौ चालीस नौ छब्बीस पर रात में ही निस्तारण हो चुका है तो उसके बाद नहीं गए फिर से मीडिया को दिए तो जो कि मीडिया के ऊपर भी हमला कर रहे हैं और हमारे ऊपर भी ये लोग बीस गो अफवाह उठा रहे हैं।
तो लेकिन एक बात मैं आपको गिरजा मिश्रा जी बता दूँ, क्योंकि ये वीडियो आप तक ज़रूर पहुंचेगा, मीडिया हलवा नहीं है कि आप जैसे चाहेंगे नचा लेंगी, आरोप लगाने के लिए लगा देंगी, मुकदमा भी दर्ज करवा लेंगी, लेकिन याद रखिएगा कि उसके बाद एक और मुकदमा होगा मानहानि का। यदि आप साहब चूंकि जब अब तक मैंने जितना भी ये रिपोर्ट देखा है उस रिपोर्ट में आप कहीं पे भी यह साबित नहीं कर पाएंगे कि जो जो आपने आरोप लगाया वो सही है, लेकिन जब यह आरोप का निस्तारण हो जाएगा तो उसके बाद अर्जुन एक एफ I R आपके ऊपर करवाएंगे, मानहानि का मुकदमा दर्ज करवाएंगे, उसके लिए भी तैयार रहिएगा। अब सोचिए, मुख्यमंत्री जी के जिले के बगल वाले जिले की सारी कहानी है। हिम्मत देखिए, गलती की जाती है, भ्रूण हत्या किया जाता है और उसके बाद से दबाव बनाया जाता है शिकायत करने पे कि आप केस वापस ले लीजिए, मान जाइए, समझाया जाता है और ये सब मौका शासन प्रशासन दिलवाती है। अगर तत्काल में सस्पेंड हो जाती वो महिला शिकायत मिलने के बाद और उसके बाद जांच बैठाई जाती तो शायद इन लोगों को इतनी तकलीफ नहीं झेलनी पड़ती। मुझे दर्द इस बात का है, सिर्फ और सिर्फ इस बात का है कि एक पत्रकार जब इस तरह की गंदी हरकतों का, इस तरह की शर्मसार कर देने वाली घटनाओं का को एक्सपोज करता है तो उसके पीछे किस तरह से शासन प्रशासन भी पड़ जाती है। मैं शासन प्रशासन का नाम इसलिए ले रहा हूं क्योंकि अगर शासन प्रशासन टाइम पे काम कर देता ना सर, तो ये दिक्कत नहीं होती।
बिल्कुल, एक कभी भी जर्नलिस्ट एक्टिविस्ट का रोल अगर अदा करेगा तो उसके पास तमाम खबरें हैं, वो उन खबरों को कैसे दिखाएगा? हम हर खबर में पार्टी खुद बनेंगे, खुद शिकायतकर्ता बनेंगे तो हर दूसरे खबर को इम्पैक्ट हमारा करेगा, तो ये पॉसिबल ही नहीं है और न ही किसी जर्नलिज्म के एथिक्स में लिखा गया है। पहले हम लोग फेसबुक पे पत्रकारिता करते हैं, साफ तौर पर हमने कल उनसे बताया था कि फेसबुक पे पत्रकारिता करने का मतलब ये नहीं है कि हम नैतिकता के साथ खिलवाड़ करते हैं। अगर हमारे ऊपर दोष सिद्ध होता है, किसी तरह से आपके पास सबूत है, तब हमारा नाम उसमें इंक्लूड किया जाए, लेकिन बिना किसी एविडेंस के हमारा नाम उसमें इंक्लूड कर दिया गया ऐसे धाराओं पर जिस पर कोई लेना देना नहीं है। वहां पर मौजूद हमारे पास तमाम सबूत है जो ये प्रूफ चीख चीख का करिए पूरी कुशीनगर की जनता कह रही है कि वहां पर जर्नलिस्ट मौजूद नहीं थे, उसके बावजूद उनके ऊपर किस तरह के आरोप लगाए गए। कहाँ जाए कोई, किसके साथ, जहां पर एक अन्याय छोटे से तबके के लोग के लिए जर्नलिस्ट न्याय के लिए मांग करता है, जब जर्नलिस्ट के साथ इस तरह से कृत्य किया जाए, प्रशासन उस पर सहयोग करने के बजाय दबाने की कोशिश की जाए, तो कहां कोई जाए, किसके से आवाज करे?
दब पाएगा, दब पाएगा अब
बिल्कुल
लेकिन एक बात एक बात एक बात और कहना चाहूँगा कि अब हमारे जैसे एसपी साहब कह रहे थे कि शिकायत करना चाहिए।
लगता है दब पाएगा।
शिकायत तो उन्होंने भी की थी तीस मई को शिकायत करी है। उस शिकायत में कितनी कार्रवाई कर ली आपने? लगातार आपने
यह भारत देश है, यह भारत देश है, यहाँ पे शिकायतकर्ता की नहीं सुनी जाती है। जिनके आरोप, जिनके ऊपर आरोप लगा रहता है उनकी बड़े शिद्दत से सुनी जाती। पता नहीं क्या एक छोटा सा गांधी जी भी बहुत करामाती हैं, गांधी जी भी बहुत करामाती हैं, ऐसा सुनने में आता है।
धन उगाई। देखिए आप अपनी बात कंप्लीट कीजिए, फिर हम मेंशन कर देते हैं कि जैसे एक बात स्पष्ट है कि कल हमने एसपी ऑफिस से लेकर डीएम ऑफिस सबको ज्ञापन दिया था, उसके बाद से सीएम सीएमओ के पास गए थे और वहां पर वीडियो को दिखाते हुए कहा था, तो वो सीएमओ ने डॉक्टर ताहिर अली को अपना बनाया जांच समिति के तरह कि वो कि वो जांच करें।
एसपी साहब का नंबर है।
तो यहाँ पर एक वीडियो जिस पे साफ तौर पर वो महिला कहते हुए सुनाई दे रही है और पूरा एचडी क्वालिटी में वो वीडियो, उसके बाद जांच किया जा रहा है, ध्यान दीजिएगा, उसके बाद उसके ऊपर चार्ज किया जाएगा या चार्जशीट लगाई जाएगी। लेकिन यहाँ एक पत्रकार जो समाज में जो सच्चाई के लिए लड़ा, उसके ऊपर बिना किसी जांच का नाम डाल दिया गया। सोच लीजिए, अब देख लीजिए किस तरह से प्रशासन की भूमिका किस तरह से संदिग्धता के श्रेणी में आ रही है।
और यही मैं शुरू से कह रहा हूँ कि मामला कहाँ से शुरू हुआ और कहाँ पे लेके चला गया। भ्रूण हत्या का मामला मुख्यमंत्री जी और प्रधानमंत्री जी की सबसे बड़ी महत्वाकांक्षी योजनाओं में से एक महत्वाकांक्षी योजना बेटी बचाओ और बिटिया को पढ़ाओ। लेकिन यहाँ पे बेटी नहीं बचाया जा रहा है, गर्भ में उसे मार दिया जा रहा है और जो उसे गर्भ में मार रहा है उसके खिलाफ जब आप एफ I R लिखवाने जाएंगे, कंप्लेन करेंगे, सीएमओ साहब से लगाए और तमाम वो अधिकारी, वो जिम्मेदार अधिकारी लग जाते हैं सब कुछ सारे सिस्टम को मटिया मेट करने में। अब इंसान जाए तो कहाँ जाए? और इसमें सवालिया निशान इसलिए भी खड़ा हो रहा है ना सर कि जब आप इस तरह से पत्रकारों को परेशान करेंगे तो कल को इंसाफ के लिए कोई दूसरा अर्जुन या फिर कोई दूसरा विकास खड़ा नहीं होगा, कहेगा साला झूठे हमारे ऊपर मुकदमा लग, लग जाएगा। लेकिन एक चीज़ और है, हम लोग सर पे कफन बांध के घर से निकले हैं सर, और मुकदमों को, ये मैं स्पेशली गिरजा मिश्रा जी को कहना चाह रहा हूं, मुकदमों को हम जैसे पत्रकार गहना समझते हैं। मुकदमों से आप डरा धमका नहीं पाएंगे, क्योंकि हमें इस देश के संविधान पे और इस देश की न्याय व्यवस्था पे पूरा विश्वास है। इस देश की न्याय व्यवस्था पे पूरा विश्वास है। सुप्रीम कोर्ट, माननीय कोर्ट, सारी जजों पे हमें पूरा विश्वास है। जब ये मामला न्यायालय में, ये पुलिस वाले लोग चाहे एसपी साहब निर्णय नहीं करेंगे, निर्णय न्यायालय करेगा। वो भी देश का एक स्तंभ है और हम भी देश के एक स्तंभ है। बाकी फैसला कोर्ट में हो जाएगा, लेकिन मुख्यमंत्री जी से अपील करना चाहूँगा कि इस तरह के अधिकारी जो कि एक महीने से जो शिकायत की जा रही है उसका निस्तारण एक हफ्ते दस दिन में करना चाहिए था, जिनके ऊपर मुकदमा लिखा जाना चाहिए था, अभी तक क्यों नहीं लिखा गया? तमाम सवाल है, इसकी जांच होनी चाहिए। और उसके साथ साथ जांच इन तमाम लोगों की जो नर्स है उसके प्रॉपर्टी की भी जांच होनी चाहिए, और जो भी शासन प्रशासन के लोग हैं उनके भी मामले, उनके भी प्रॉपर्टी की जांच होनी चाहिए।
एक बात और बता दूं आपको।
उस उसके बच्चे और उसकी बेटी और उसके पति का अभी जो प्रॉपर्टी आय से बहुत ज़्यादा प्रॉपर्टी है, उसका जांच किया जाए।
एक मिनट, हाँ कुछ कह रहे हैं।
और सीएमओ भी धन उगाही के चक लिए ज़्यादा हैं, न कि जितना भ्रूण हत्या हो रहा है इस ज़िले के अंतर्गत उसमें सीएमओ का हाथ स्पष्ट है, क्योंकि वो कार्रवाई नहीं कर रहे हैं तो उनका हाथ है ही है।
सीएमओ साहब, आपके ऊपर भी बहुत गंभीर आरोप लग रहा है और आप आरोप लगे भी क्यों ना, आप हमसे कहते कि कल इस मामले की जानकारी हुई और एक महीने से शिकायत कर रहे हैं,
वो बोल तो।
वीडियो नहीं देख रहे थे।
वीडियो तो पर कल हमने दिखाया, वीडियो जब वीडियो जब कल पत्रकारों ने दिखाया है तब देख रहे थे।
अरे तब देखेंगे, अब देखेंगे।
और गिरिजा मिश्रा कुबेर स्थान में तैनात इस, इसके इस तब का मामला नहीं है, यह फाजीनगर में भी तैनात थी ना, तो वहाँ भी इन्होंने जच्चा बच्चा को मारा था। उस मामले को जैसे तैसे करके इन्होंने सॉर्ट आउट किया था, लोगों से दबाव डालकर सॉर्ट आउट किया था, लेकिन ये अपराधी वहाँ से भी हैं। और सबसे बड़ी बात आप थोड़ा सा आप भी जान लीजिए कि सरकारी हॉस्पिटल में भ्रूण हत्या एबॉर्शन करता कौन है? स्टाफ नर्स को या एनएम को यह अधिकार नहीं है कि वो औजार लगाएं, लेकिन आप वीडियो में साफ साफ सुन रहे हैं कि उन्होंने एक हज़ार भ्रूण हत्याएं की हैं और अपने हाथ से की हैं और किसी डॉक्टर की उन्होंने मदद नहीं ली है।
नहीं नहीं।
कायदे से ऐसे भ्रूण हत्या करने के लिए कोर्ट की स्पेशल परमिशन लेनी होती है, लेकिन इतने किस मामलों में उन्होंने कोर्ट की परमिशन ली है, थोड़ा सा बताइए आप मुझे।
तो सब मिला जुला के मामला शीशे की तरह बिल्कुल साफ है। जांच अगर हो तो सब कुछ क्लियर हो जाएगा। जांच ईमानदारी से होनी चाहिए और ईमानदारी से जांच नहीं हुआ ना तो ये माइक बहुत, इसकी आवाज़ बहुत दूर दूर तक जाती है। मुख्यमंत्री जी भी सुनेंगे और प्रधानमंत्री जी भी सुनेंगे कि किस तरह से उनकी वो जो चिल्ला चिल्ला के भाषणों में कहते हैं चुनाव में, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, वो मटिया मेट हो रहा है। बाकी उम्मीद है इस आवाज़ के बाद शासन प्रशासन के कान खुल जाएंगे और ईमानदारी से काम करेंगे। नहीं करेंगे तो भैया कल भी चिल्ला रहे थे, आज भी चिल्ला रहे हैं, कल भी चिल्लाएंगे। अब बाकी इन पत्रकारों का साथ अब विकास गोस्वामी भी दे रहा है। मुकदमा करना होगा तो हाथ जोड़ के निवेदन है, कर दीजिएगा, विनम्र निवेदन है। मेरे ऊपर भी अगर कोई मुकदमा करना होगा, छेड़खानी का आरोप लगवाना होगा या फिर कोई भी आरोप लगवाना होगा, लगवा दीजिएगा। बोल दीजिएगा कि विकास गोस्वामी फोन किया था और पैसा मांग रहा था, कह रहा था कि पैसा दे दो नहीं तो हम खबरिया चला देंगे। वाह, हलवा है, देखता हूं कैसे रोकती हैं आप पत्रकारों को। बाकी कैमरे के उस पार से मेरा सहयोग कर रहे हैं यशवंत, मैं विकास गोस्वामी और आप इनसाइड Bharat TV देख रहे हैं। जय हिंद।